कोरोना मामारी और लोकडाउन के चलते लोकडाउन लगाया गया था वार्ट रेपन के पारशत किशन कुमार तृपार्टी ने अजमेर जिला कलेक्टर और जिला पुलिस कप्तान को ग्यापन सोपा पारशत किशन कुमार त्रिपाटी ने बताया है कि शेतर में पिछले एक मैने से पोजिटिव मरीज सामने नहीं आया है और ना ही इदर स्क्रेनिंग और जाच का काम चल रहा है जिस कारण ये मांग करते हैं कि जल्द से जल्द कर्फ्यू अटा देवे जिससे हम व्यापैरियों को सहुलित मिल सके क्योंकि अजमेर के तमाम शेतरों से कर्फ्यू अटा दिया गया है जो शेतर बच्चे हैं जहां से पोजिटिव मरीज आ रहे हैं वहीं पर कर्फ्यू का दाइरा बढ़ाये जाए हमारे शेतर में काफी समय से कोई पोजिटिव मरीज सामने नहीं आया है वहीं अपना मांग पत्र सोपा उन्होंने मांग की है कि जल्द से जल्द हमारी मांगे पूरी करें से लेकर और सोना का इसा बोडर ले रखें और यह सब परिशान है इनकी दुखान है जिसमें सिर्फ एक आदमी वेड़ सकता इससे ज्यादा उन्जाइस मीनिया तो इस शेत्र में आवाजा भी कम है और लगते हुए सारे शेत्र फुल गया जैसे कड़का चोग खुल गया से दरगा बजार खुल गया तो साथ हम संबंदी तदिगारी स्रीमान पुले सदिक्षंग मोदें जिलादी से ग्यापन देने आया कि इनका विचार गर पुना समिक्ष्चा अगर इनको कर्फिय से मुथ किया जाए जाए कि अब इनकी यह आलत निया कि इस लोकडाउन को आ टाइमिंग के अनुसार हम उसका पालन करें जी है कि अंगार तरपार्टी वार तरफवन पारसर पार्शर।